नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Shri Aman Baba ji में। जी हां, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं, जानिए कैसे हुई थी कृष्णभक्त मीराबाई की मृत्यु। कृष्णा और मीरा की कहानी आपके लिए मैं आज लेकर आया हूं। तो जो कोई भी इंसान जानना चाहता है तो हमारी इस वीडियो को अंत तक देखना और जानकारी हासिल करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जो पहली बार पहुंचे हैं। देखिए, कृष्णभक्त मीराबाई की मृत्यु, प्रेम दीवानी मीराबाई की मृत्यु की एक दास्तां आपके लिए मैं लेकर आया हूं। हम सभी भगवान कृष्ण को जानते हैं, उनकी भक्त मीराबाई को लगभग सभी जानते ही होंगे। दोस्तों, मीराबाई ने अपना पूरा जीवन कृष्ण की भक्ति में बिताया, ये भी सब जानते हैं। इस दौरान उन्हें कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन मीराबाई कृष्ण भक्ति में इतनी ज्यादा लीन थी कि उन्हें न तो समाज का डर था और न ही उनकी वो कभी परवाह की थी। तो देखिए, उनका एकमात्र लक्ष्य भगवान कृष्ण थे कि सिर्फ भगवान श्री कृष्ण को पाना है। लेकिन दोस्तों, मीराबाई की भक्ति के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन उनकी मौत के बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे ही राज के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आप चौंक जाएंगे। मीराबाई की मौत के पीछे कई कहानियां हैं, कई कहानियां वीडियोस आपने अक्सर देखने को मिल जाती हैं। मीराबाई की मृत्यु के स्थान के बारे में अधिकांश सिद्धांत द्वारका से जुड़े हुए हैं, लेकिन असली अंतर अभी भी आना बाकी है। तो दोस्तों, इन्हीं संभवित कहानियों के अनुसार आज मैं आपको बताऊंगा कि मीराबाई की मृत्यु कैसे हुई थी। अधिक जानने के लिए आप हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, मीराबाई का जन्म राजस्थान के मेधाता में हुआ था। उनके पिता मेधाता के राजा थे और ऐसा कहा जाता है जब मीराबाई बहुत छोटी थी तब उनके मां ने अपने पति को भगवान कृष्ण से मिलवाया था। मीराबाई इस बात को सच मानती थी और वह भगवान कृष्ण को अपना मानने लगी थी और जीवन भर कृष्ण की पूजा करती रही। मीराबाई का विवाह रानसांग के पुत्र और मेवाड़ के राजकुमार भोजराज से हुआ। मीराबाई इस शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी, लेकिन परिवार के जो राठी मीराबाई से शादी करने वाले थे, मीराबाई के पति की शादी के कुछ साल बाद ही उनकी मौत हो गई। अपने पति की मृत्यु के बाद उस समय की प्रथा के अनुसार मीराबाई को भी भोजराज के साथ सती करने की कोशिश की गई थी, लेकिन वह इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। धीरे धीरे मीराबाई ने संसार के सभी भ्रमों को त्याग दिया और ऋषियों के साथ जप में अपना समय व्यतीत करने लगे। मीराबाई मंदिरों में जाकर कृष्ण भक्तों के सामने, भगवान कृष्ण की मूर्ति के सामने घंटों नृत्य करती थी। मीराबाई की पूजा का यह तरीका उनके ससुराल वालों को रास नहीं आया। उनके रिश्तेदार अक्सर मीराबाई को जहर देकर मारने की कोशिश करते थे, लेकिन भगवान कृष्ण की कृपा से वो हमेशा के लिए जीवित रही। मीराबाई के धीरज से जब तनाव खत्म हुआ तो वह चित्तौड़ से चली गई। वह चित्तौड़ छोड़ने वाले पहले व्यक्ति थे, लेकिन मीराबाई के संतुष्ट न होने पर भी वे कृष्ण भक्त के केंद्र वृंदावन चली गई थी।
कुछ वर्ष वृंदावन में रहने के बाद मीराबाई द्वारका चली गई और अधिकांश लोगों का मानना है कि द्वारका में ही कृष्ण की पूजा करने की बजाय उन्होंने भगवान कृष्ण की मूर्ति में खुद को विसर्जित कर दिया। लोगों का यह भी मानना है कि मीराबाई भी अपने पूर्वज जन्म में मथुरा की गोपियां थी। वह उन दिनों राधा के मुख्य मित्र थे और वह मनोमन भगवान कृष्ण से प्यार करती थी, लेकिन राधा की सहेली की शादी कहीं और तय हो गई। जब उनकी सास को इस बात का पता चला तो उसने गोपियों को घर में बंद कर दिया। भगवान कृष्ण से मिलने के डर से उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए और अगले जन्म में उनका जन्म मीराबाई के रूप में हुआ। तो तब से ये प्रथा है कि मीराबाई की मृत्यु के बारे में तो कोई नहीं जानता, लेकिन अधिकांश कहानियां आपको देखने को मिल जाती हैं। आपकी क्या राय है कि मीराबाई की मृत्यु कैसे हुई थी? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और कुछ और मुख्य जानकारी के लिए, नई नई अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं लगातार आपके लिए मोटिवेशनल वीडियो, भक्ति धार्मिक स्थल से।